किस्मत खुलने के बारह शुभ संकेत। नंबर एक, हाथ में खुजली होना। हाथ में खुजली होना शीघ्र आने वाले धन की ओर निर्देशित करता है। नंबर दो, गलती से उल्टे कपड़े पहन लेना। कभी कभी हम जल्दबाजी में कपड़े उल्टे पहन लिया करते हैं। अगर दोबारा आपके साथ हो तो ऐसा समझें कि सुख समृद्धि जल्दी ही आपका दरवाज़ा खटखटाने वाली है। नंबर तीन, रास्ते में शुभ चीज़ों का मिलना। अगर रास्ते में आपको कहीं कोई सिक्का, घोड़े की नाल या चार पत्तियों वाली घास मिल जाए तो उसे अवश्य ही संभाल कर रख लें। ये भी आपके भाग्य को चमका सकते हैं। नंबर चार, कुत्ते का घर पर आकर रहना। कोई कुत्ता अगर आपके घर पर रहने के लिए आ जाए तो यह रुपए पैसे आने का संकेत होता है। नंबर पाँच, गार्डन क्रिएचर्स का दिखना। बारिश के बाद अगर मेढक, बीटर या टिड्डों का शोर सुनाई दे तो इसे एक अच्छा संकेत माने। नंबर छः, सफ़ेद गाय। गौ माता अगर भवन के द्वार पर आकर जोर जोर से रंभाए तो निश्चित ही घर के सुख में वृद्धि होती है। गाय का खेत या गार्डन में आकर चरना लक्ष्मी प्राप्ति का सूचक होता है। नंबर सात, मधुर ध्वनियों का सुनाई पड़ना। सुबह में अगर आपको मंदिर से घंटियों, शंख या भजन कीर्तन की ध्वनि सुनाई दे तो एक अच्छा शकुन होता है। नंबर आठ, नववर वधु का दिखाई देना। मार्ग में अगर सोलह श्रृंगार किए कोई नई नवेली दुल्हन नजर आ जाए तो इसे भी एक अच्छा चिन्ह मानिए। नंबर नौ, श्रीफल। जब भी कभी आपको सुबह उठते ही श्रीफल यानी नारियल के दर्शन हो तो समझो कोई अच्छी खबर मिलने वाली है।